हेलो एवरीवन, इस वाली वीडियो में मैं आपको ग्रामर सेक्शन कराने वाली हूँ, जो कि हमारा BEGS जो हमारी बुक है 183, उसमें हमारा मैंने आपको बताया था पहले 25 मार्क्स की तो हमारा थ्योरी पोर्शन आएगा और 25 मार्क्स का हमारा ग्रामर पोर्शन आएगा। तो वो अब इस वाली वीडियो में मैं आपको ग्रामर पोर्शन बताऊंगी कि किस टाइप से आपको लिखना है और क्या-क्या इसमें टॉपिक्स आएंगे। इस वाली वीडियो में हम ये करेंगे। जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे, फर्स्ट टॉपिक यहाँ पे क्या है, लेटर्स। आप सबको पता है लेटर्स का फॉर्मेट क्या होता है, फॉर्मल लेटर कौन से होते हैं, इनफॉर्मल लेटर कौन से होते हैं और इनको किस तरीके से लिखा जाता है, हम इसको बहुत अच्छे से जानते हैं इसके बारे में। बट फिर भी मैं, मैं यहाँ पे कोशिश करूँगी कि मैं आपको विद, विद एग्जाम्पल्स मैं आपको समझा सकूँ और आई होप कि आपके लिए ये हेल्पफुल रहेगी वीडियो। स्टार्ट करते हैं हम इस वीडियो को। सबसे फर्स्ट टॉपिक है हमारा लेटर। जो लेटर है वो हमारा फॉर्मल लेटर्स में भी जहाँ तक चांसेस है वो हमसे फॉर्मल लेटर ही पूछेगा एग्ज़ाम में। आपको टॉपिक दे देगा और आपको उसके रिगार्डिंग आपको लेटर लिखना होगा। और लेटर जो हमारा टॉपिक है ये हमारा रहेगा 5 मार्क्स का। कितने मार्क्स का रहेगा हमारा? 5 मार्क्स का लेटर आएगा। उससे रिलेटेड देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कि फॉर्मेट क्या होता है। इस सबसे पहले है इनफॉर्मल लेटर का मैं आपको फॉर्मेट बताती हूँ। इनफॉर्मल लेटर में सबसे पहले एड्रेस लिखा जाता है। एड्रेस लिखेंगे your address with pin code, जैसे कि 3 लाइन्स में हम एड्रेस पुट ऑन कर देंगे। Then हम डेट मेंशन करनी होती है हमको। Then हम सैल्यूटेशंस यूज़ करेंगे, ग्रीटिंग्स यूज़ करेंगे, जैसे डियर, मतलब जिस जैसे वो हम अकॉर्डिंग टू रिलेशंस यूज़ करते हैं। उसके बाद हम ये लाइन पुट अप करते हैं, I hope my letter find you in good health, you will be glad to know. इसके बा-, बाद हम मतलब 3 पैराग्राफ में हम लिखते हैं इनफॉर्मल लेटर में। फर्स्ट पैराग्राफ में हम लिखते हैं brief about the purpose of writing, कि हमने लेटर क्यों लिखा है उसके बारे में हम बताते हैं। फिर हम लिखेंगे डिटेल अबाउट द पर्पज़, जो पर्पज़ है उसके बारे में हम डिटेल्स लिख देते हैं सेकंड पैरा-, पैराग्राफ में। एंड थर्ड में हम कंक्लूडिंग लाइंस लिखेंगे, हम उसको कंक्लूड कर देंगे एट लास्ट में। और लास्ट में हम कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजिंग करते हैं, जिसमें हम with love, you are loving, you are affectionately, मतलब इस टाइप से हम कोई भी वर्ड हम यूज़ कर सकते हैं, बहुत सारे वर्ड्स होते हैं इसके लिए। और लास्ट में हम अपना नाम लिख देते हैं। तो ये हमारा फॉर्मेट है किसका, इनफॉर्मल लेटर लिखने का ये फॉर्मेट है हमारा। अब मैं आपको इसके एक दो एग्जांपल दिखाती हूँ। ये देखिए, ये रहा हमारा इनफॉर्मल लेटर है ये हमारा।
ये देखिए, सबसे पहले सेंडर का एड्रेस मैंने आपको बताया था, थ्री लाइन में हम एड्रेस एड्रेस लिखते हैं। और ये बात ध्यान रखने की क्या है यहाँ पे कि ये फॉर्मेट ऐसे ही रहेगा, हमेशा लेफ़्ट साइड मतलब स्टार्टिंग होगी। जो पहले तो हम राइट साइड लिखते थे, बट अब फॉर्मेट चेंज हो गया है, हमेशा सारी चीज़ एक सिक्वेंस में आएंगी, वो भी राइट साइड में, सॉरी लेफ़्ट साइड में आएंगी, राइट राइट साइड में तो पहले आती थी, अब सारे आएंगी लेफ़्ट साइड में एक सिक्वेंस में। उसमें सबसे पहले हम लिखेंगे सेंडर का एड्रेस, जैसे यहाँ पे लिखा गया है three B Model Town New Delhi one one double zero double eight India, यहाँ पे एड्रेस हो गया। Then date यहाँ पे मेंशन कर कर रखी है twenty five August two zero something, जो भी आपको लिखना हो। नेक्स्ट हमारा टॉपिक क्या रहता है, सैलूटेशन, जो भी हम यूज़ कर रहे हैं। जैसे यहाँ पे डियर मोम लिखा गया है, मोम के लिए लिख रहे हैं। अब यहाँ से स्टार्ट होता है, you will pleased to know that I am coming home for the weekend. मतलब जो जो वो लड़की है या लड़का है, भेजने वाला जो सेंडर है, वो अपनी मम्मी को मतलब अपनी मोम को लेटर भेज रहा, अपनी मदर को लेटर भेज रहा है या भेज रही है, तो वो बता रहा है कि आपको सुन के खुशी होगी कि मैं आ रही हूँ वीक वीकेंड पे। I am very excited to meet you all after so long. आपसे मिलके मेरे को बहुत ज़्यादा खुशी होगी। इस टाइप से हम स्टार्टिंग करते हैं। तो ये हमारा फर्स्ट पैराग्राफ हो गया है। I feel elated to share the project I had been working on has been selected by American Library Council. Was a very challenging task for me, but I am glad that my for hard work has paid off. वो बता रही है किस टाइप से मेरा सिलेक्शन हो गया है और मैंने बहुत हार्ड वर्क किया है इस चीज़ के लिए, मेरे को बहुत खुशी है। Leaving aside my chores, I have also started taking care of my diet as you suggested. How is everyone at home? I hope Ritu dance classes are running well. मतलब वो अपनी बहन के बारे में पूछ रही है यहाँ पे, और वो इसके अलावा वो अपने घर वालों के बारे में भी पूछ रही है, क्योंकि इनफॉर्मल लेटर है तो हम इनफॉर्मल वे से हम लिखते हैं। नो कॉमनली जो बातें हम करते हैं उन्हीं को हम ऐड ऑन कर देते हैं। लास्ट लास्ट पैराग्राफ क्या है यहाँ पे, update me about everything soon and please do not forget to visit the doctor for your routine checkup. Convey my regard to papa and loves to dear Ritu. मतलब ये यहाँ पे हमारी क्लोजिंग हो गई, मतलब क्लोजिंग या कर, हम कह सकते हैं कंक्लूडिंग रिमार्क्स यहाँ पे यूज़ किए गए हैं। लास्ट में कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजर यहाँ पे इन्होंने क्या यूज़ किया है, यूअर्स लविंगली, मतलब तुम्हारी प्रिय नेहा, यहाँ पे नाम हो गया। तो मतलब ये फॉर्मेट है इनफॉर्मल लेटर का, जिसमें सबसे पहले तो सेंडर का एड्रेस आएगा, तीन लाइन में एड्रेस को हमको मेंशन करना होता है, देन हमारी डेट आएगी, देन इसके बाद हम सैलूटेशन यूज़ करेंगे, फिर ये हमारी बॉडी हो जाएगी हमारे लेटर की। और ये लास्ट जो पैराग्राफ होता है ये हमारा होता है कंक्लूडिंग रिमार्क, ये हमारा होता है। और फिर उसके बाद हम कॉम्प्लीमेंट्री क्लोजर्स हम यूज़ करते हैं, जैसे your loving, your your affectionately मतलब कुछ भी जो हमको अच्छा लगे वो हम लिख सकते हैं। तो लास्ट में सिग्नेचर लाइन भी लिख सकते हैं यदि नीड हो तो, अदरवाइज़ नाम लिख देते हैं तो काम चल जाता है इनफॉर्मल लेटर में। ये मैंने आपको बताया इनफॉर्मल लेटर का फॉर्मेट और ये इसका एग्जाम्पल देखा आप सभी ने। अब ये देखिए, ये अब मैं आपको फॉर्मेट बताती हूँ फॉर्मल लेटर का फॉर्मेट क्या होता है, ये अब हम इसके बारे में बात करेंगे। इसमें सबसे पहले सेंडर का नेम, मतलब इसमें भी स्टार्टिंग में सेंडर का एड्रेस भरा जाएगा। सेंडर नेम, एड्रेस, एड्रेस के लिए लाइन वन, फिर लाइन टू, मतलब तीन लाइन जो थ्री लाइन्स होंगी वो सेंडर का एड्रेस के लिए होंगी। उसके बाद सेकंड स्टेप क्या होगा, उसमें डेट लिखनी होगी। Third step detail of receiver, मतलब यहाँ पे रिसीवर की डिटेल्स डालेंगे हम। जैसे कि हम किसी प्रिंसिपल को लिख रहे हैं तो टू द प्रिंसिपल, स्कूल का नेम, एड्रेस, वो चीज़ यहाँ पे आएगी। देन हम सब्जेक्ट डालेंगे कि ये सब्जेक्ट क्या है लेटर का। उसके बाद हम सुपरस्क्रिप्शंस यूज़ करेंगे, जैसे रिस्पेक्टेड सर, मैडम, ऑनरेबल भी लिख सकते हैं हम यहाँ पे। देन मेन बॉडी आ जाएगी हमारी लेटर की और लास्ट में हम दोबारा से सब्सक्रिप्शंस यूज़ करेंगे, जैसे your respectively, your sincerely, your faithfully, और लास्ट में हम अपना नाम डाल देंगे। तो ये फॉर्मेट हो गया हमारा फॉर्मल लेटर का। जहाँ तक आइडिया है एग्ज़ाम में आपसे फॉर्मल लेटर ही पूछेगा, आपको वही लिखना होगा और फॉर्मल लेटर हमारा फाइव मार्क्स का आएगा, तो इसलिए थोड़ा इस पर ध्यान दे लेना कि फॉर्मेट क्या रहेगा। और इसके मैं आपको अभी एग्जाम्पल भी करा देती हूँ। ये देखिए, प्राइमरी स्कूल एडमिशन लेटर, किसी को प्राइमरी स्कूल में एडमिशन कराना है तो उसके लिए लेटर लिख रहे हैं। स्टार्टिंग मतलब देखो आपको दिख रहा होगा सारा बिल्कुल सीक्वेंस लेफ्ट साइड रहने वाली है, तो स्टार्टिंग लेफ्ट साइड से ही होगी, तो ध्यान रखना। स्टार्टिंग टू द प्रिंसिपल, मतलब ये रिसीवर का एड्रेस है जिसको हम भेज रहे हैं, ये हमारे यूज़ करेंगे हम यहाँ पे डियर सर मैम। उसके बाद ये लेटर स्टार्ट हो जाता है। यहाँ पे टू पैराग्राफ हैं, लास्ट में थैंकिंग यू, रिगार्ड्स, मतलब यहाँ पे नाम हो गया है। एक तो ये एग्जाम्पल है इसका, मैं आपको इसका एक और एग्जाम्पल दिखाती हूँ। ये देखिए, ये देखिए, ये यहाँ पे बोल रखा है फ्रॉम, मतलब एक रिक्वेस्टेड लेटर है स्कूल फ़ी कंसेशन के लिए। एक लड़की भेज रही है पूजा गुप्ता, उस वो भेज रही है अपनी टीचर को। Dear ma'am, I am Pooja Gupta, studying in class eleventh में पढ़ती है वो, और ये लेटर लिख रही है फ़ी कंसेशन के लिए। ये देखिए, उसके बाद लास्ट में आप कर लो, कर लेना। लास्ट में I will be highly obliged if your request can be kindly considered, मतलब वो कह रही है कि यदि आप मेरी रिक्वेस्ट कर लेते हो, मेरी बात मान लेते हो, तो मैं आपकी बहुत ज़्यादा आभारी रहूँगी, सिंसियरली। लास्ट में मतलब यहाँ पे थोड़ा चेंज है फॉर्मेट, बट आप सबको पता है, इनको बता दिया कि फॉर्मेट क्या होता है फॉर्मल लेटर का। ये देखिए यहाँ पे एक, एक और एग्जाम्पल ला रखा है मैंने आपके लिए।
ये लेटर है प्रिंसिपल को exempt the college fee due to COVID nineteen मतलब कि छूट दें कुछ फीस के ऊपर कोविड के चलते, उसके लिए लेटर लिखा जा रहा है प्रिंसिपल को। तो ये देखिए यहाँ पे प्रिंसिपल का एड्रेस आ गया है पूरा। यहाँ पे फिर सब्जेक्ट है, फिर रिस्पेक्टेड सर यूज़ किया गया है। With due respect, I state that I am a student of your institute. My name is Asim Bhonia from the C S E department. Roll number dash मतलब ये है इनका। मतलब बता रहा है कि मैं आपके साथ, आपके स्कूल में पढ़ता हूँ। तो वो कह रहा है मेरी फैमिली बहुत ही पुअर फैमिली है, मैं साइकिल से आता हूँ या मेरे फादर बाईसाइकिल मैकेनिक हैं और मेरी फ़ीस प्लीज़ माफ़ कर दी जाए। कोरोना के चलते उनका काम नहीं हो पाया था, इस वजह से लेटर लिखा गया है। वो अपनी कुछ छूट चाहते हैं फ़ीस में, फ़ीस को जमा कराने में। ये फॉर्मेट जो यहाँ पे ये फॉर्मेट है, ये फॉर्मेट इधर आएगा, जिसको आप अच्छे से देख लेना एक बार। और डेट डेट आप चाहो तो यहाँ पे भी डाल सकते हो और वैसे डेट यहाँ पे भी डाल सकते हो, ये आपकी चॉइस रहती है। बट जहाँ तक सफिशिएंट है आपको डेट यहीं मेंशन करनी चाहिए ऊपर ही। तो ये हमारा हो गया है फॉर्मल लेटर का स्ट्रक्चर, जो कि हमारा फाइव मार्क्स का आएगा और ये इजीली हो जाएगा। बस मेन इसमें क्या होता है कि हमको फॉर्मेट पता होना चाहिए कि क्या स्टार्टिंग में क्या लिखना है, एंडिंग कैसे होगी। अदरवाइज जो बॉडी होती है लेटर की वो इजीली आप कर सकते हो, इतना डिफिकल्ट नहीं आता है, तो इजीली हो जाएगा। हम देखते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक आपको दिख रहा होगा Report राइटिंग। जो Report राइटिंग टॉपिक है ये भी हमारा आएगा और ये हमारा सिक्स मार्क्स का हमारा टॉपिक आएगा Report राइटिंग। वो आपको कोई टॉपिक दे देगा और उस पर आपको Report लिखनी होगी। Report राइटिंग को लिखने से पहले हम जान लेते हैं कि Report राइटिंग कैसे लिखते हैं और क्यों लिखी जाती है। जो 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 Report होती है वो हमेशा पास्ट फॉर्म में लिखी जाती है, हमेशा पास्ट फॉर्म में लिखी जाती है Report. मतलब Report होती क्या है, Report जो होती है वो मतलब एक एक पर्सन को बताती है जो पास्ट में कोई भी इंसिडेंट हुआ है या एक्सीडेंट हुआ है, कोई भी इवेंट हुआ है, तो उसके बारे में उस पर्सन को डिटेल ओवरव्यू देती है Report के थ्रू। वो मतलब जो पर्सन है वो उसके बारे में अच्छे से जान पाता है और इस टाइप से Report लिखी जाती है। ये भी हम अपनी प्रीवियस क्लासेस में लिख चुके हैं। May be nine tenth class में सबने Report राइटिंग की होगी, बट अब दोबारा से देख लेते हैं क्योंकि हमारे सिलेबस में है। तो ये देखिए, ये फॉर्मेट रहता है Report राइटिंग का। सबसे पहले हेडलाइन डालते हैं कि हेडिंग क्या है, टॉपिक क्या है। तो यहाँ पे है रीचिंग आउट, ये यहाँ पे टॉपिक है। उसके बाद बाय लाइन, बाय सपना या बाय जैसे किसी न्यूज़ रिपोर्टर लिख रहे हैं तो उसका चैनल का नाम लिखते लिख देते हैं यहाँ पे बाय लाइन में। तो मतलब यहाँ पे दो लाइन ये हो गई। Then यहाँ से स्टार्ट हो जाता है फिर डिटेल्स, जिसमें हम फाइव टॉपिक्स की बात करेंगे। What, where, when, why, who. मतलब इस टॉपिक को लेके ही जो पूरी बॉडी होती है Report की वो रेडी की जाती है।
सबसे पहले यहाँ पे डेट डालेंगे, जैसे ये यहाँ पे Baroda twenty November. The cultural night organised by Convent of Jesus and Mary. बता रहे हैं कि कल्चरल नाइट ऑर्गेनाइज, देखो यहाँ पे ऑर्गेनाइज्ड है मतलब यहाँ पे थर्ड फॉर्म यूज़ की गई है, मतलब पास्ट की बात की गई है। यहाँ पे हमेशा ही पास्ट फॉर्म को यूज़ किया जाएगा, ये आपको माइंड में रखना होगा कि जो Report होती है वो हमेशा पास्ट में, पास्ट में ही लिखी जाती है। यहाँ पे बता रहे हैं कि ये कल्चरल नाइट ऑर्गेनाइज की गई थी जीसस एंड मैरी के द्वारा। Baroda was an entertaining evening for a noble cause. और वो किस लिए की गई थी? एक इंटरटेनिंग इवनिंग थी। The brilliant performance of students as they present presented songs, dances, fancy dress shows and one act plays kept the audience spellbound for three hours. बता रहे हैं कि कैसी कैसी परफॉर्मेंस हुई यहाँ पे, मतलब सॉन्ग्स गाए बच्चों ने, डांस किया, फैंसी ड्रेस शो भी हुआ था, एक्ट भी प्ले किया गया और थ्री मतलब थ्री आवर्स के लिए सारा प्रोग्राम चला। The fund raised were handed over to district magistrate to be sent as reliefs for the victim of a recent powerful earthquake that jolted Kashmir, exposing the survivors to freezing temperature in their makeshift shelters. वो बता रहे हैं कि जो यहाँ से जो फंड इकट्ठा हुआ उसको कश्मीर भेजा गया है और विक्टम्स के लिए, उनके आराम के लिए। With temperature dipping and snowfalls reported in the hills in Jammu Kashmir, and the government is working around the clocks to help ensure relief supplies reach the most vulnerable populations by mid-December. दिसंबर में बता रहे हैं कि कैसे वहाँ पे स्नोफॉल हो रहा है, तो वहाँ पर टेम्परेचर है वो बहुत नीचे चला गया है और उसकी वजह से वहाँ के लोगों को बहुत ही प्रॉब्लम हो रही है वहाँ की पॉपुलेशन को, इसलिए उनके लिए डोनेशन भेजा गया है। As a fellow human it is a duty to each one of us to extend a helping hand. बता रहे हैं कि हम मतलब हम सब की ड्यूटी हो जाती है कि हम हम कि हम हेल्प भेजें। The contribution is meagre said Miss Mrs Gupta, the principal of the school. तब उन्होंने उसके बारे में कुछ लाइन बोली थी। और जो यहाँ पे एक सिंगर भी आया हुआ था सलीम मर्चेंट, उसने भी चीफ गेस्ट, मतलब उन सबने मिलके एफर्ट्स लगाए, स्टूडेंट्स ने भी एफर्ट्स लगाए और सबने मतलब डोनेशन इकट्ठा करके यहाँ पे भेज दिया। तो मतलब ये ओवरव्यू हो गया रीचिंग आउट टॉपिक से हमारी Report थी। ये हमारे पूरे पूरा मतलब एक ओवर एक निचोड़ बता दिया कि मतलब ट्वेंटी नवंबर को क्या हुआ था उस कल्चरल नाइट्स में, मतलब पूरा डिटेल में बता दिया गया है। ये होती है हमारी Report राइटिंग। मैं, मैं आपको दिखाती हूँ इसका दूसरा एग्जाम्पल।
ये देखिए, इसका टॉपिक क्या है यहाँ पे, हेड हेडलाइन क्या है, thirty nine killed in train accident in Punjab. ये हेडलाइंस होगी, मतलब वो आपको चार पाँच लाइन देगा टॉपिक के रिगार्डिंग, उनमें से आप कोई लाइन मतलब खुद से छाट के लिखनी होगी हेडलाइन क्या है, मतलब मेन आपको खुद से निकालना होगा। तो यहाँ पे फर्स्ट है थर्टी नाइन, मतलब हेडलाइन जो है वो यहाँ पे क्या रहेगी हमारे, thirty nine killed in train accident in Punjab. उसके बाद by line Time News Services, मतलब किन किसने जो टाइम न्यूज़ सर्विसेज है उसके उसके रिगार्डिंग से हमको ये न्यूज़ मिली है। अब यहाँ से स्टार्ट हो जाता है हमारा इंट्रोडक्टरी पैराग्राफ। क्या रहा, सबसे पहले यहाँ पे नाम लिखते हैं प्लेस का और डेट डेट मेंशन करनी होती है। सो मुकरैन पंजाब में फोर्टीन दिसंबर को thirty nine peoples were killed and more than fifty injured when the Jammu Tawi Express bounded for Ahmedabad collided with a local stall train travelling between Jalandhar and Pathankot. बता रहे हैं कि थर्टी नाइन पीपल्स तो वहाँ पे मतलब मर गए हैं और फिफ्टी बहुत मतलब घायल हैं वहाँ पे, इंजर्ड हैं। और वो एक्सप्रेस ट्रेन थी, जम्मू तवी एक्सप्रेस ट्रेन थी जो अहमदाबाद जा रही थी, और वो एक, एक लोकल ट्रेन के साथ वो मतलब वहाँ पे एक्सीडेंट हो गया है। The collision टुक, यहाँ पे फर्दर डिटेल दे रहे हैं जो डिटेल्स है उसके बारे में। The collision took place after the express train and the local D M U train came on the same track due to a failure in the signalling system. बता रहे हैं किस तरीके से मतलब जो ट्रेन थी वो आपस में भिड़ गई, सिग्नल्स का कुछ मतलब फेलियर रहा इस, इस दौरान। Residents of Harsa Manhar village which was the closest to the accident site were the first to reach the site and help in rescuing survivors. बता रहे हैं कि वहाँ पे विलेजर्स थे जिन्होंने आके वहाँ पे हेल्प की सबसे पहले। The railway minister describing the incident as a brutal murder announced an ex gratia payments of one lakh each to the next of kin of the death and fifteen thousand to the to those injured. बता रहे हैं मतलब जो गवर्नमेंट थी उन्होंने जो मरे हैं मतलब उनके लिए एक लाख मुआवजे की वो की है, और जो मतलब जो घायल हुए उनके लिए पंद्रह हज़ार रुपये अनुदान राशि देने की घोषणा की है। The railway commissioner safety has ordered an inquiry into the accident. मतलब जो रेलवे कमिश्नर है उन्होंने मतलब इंक्वायरी के आदेश दिए हैं। मतलब ये हो गया हमारा report, report का एग्जाम्पल नंबर टू मैंने आपको ये करा दिया है। इस टाइप से मैं आपको और भी दिखाती हूँ अभी। ये देखिए, ये टीचर डे सेलिब्रेशन के ऊपर report है। इसमें बताया था ये सबसे पहले हेडिंग, फिर बाई लाइन, उसके बाद यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम, पहले प्लेस लिखते हैं फिर डेट लिखते हैं। और ये हमारा टीचर डे के बारे में है कि कैसे कैसे टीचर डे को सेलिब्रेट किया गया। इसको आप एक बार अच्छे से देख लेना तो आपको हेल्प मिल जाएगी थोड़ी सी।
इसके अलावा ये देखिए, ये यहाँ पे भी देखिए आप इसको अच्छे से, four person injured in a road accident, ये यहाँ पे हमारी हेडलाइन है। फिर ये हमारी नेक्स्ट लाइन जो हम लिखते हैं वो, और यहाँ पे प्लेस, और फिर दोबारा से यहाँ पे डेट में डेट लिख के हम स्टार्ट कर देते हैं। जैसे four person were injured in a road road accident में मर गए टेन ओ क्लॉक को यस्टरडे नाइट को, इसके बारे में बता रखा है, इसको देख लेना आप एक बार। इसके अलावा और मैं भी दिखाती हूँ आपको इसके एग्जाम्पल्स। ये देखिए, ये टीचर डे सेलिब्रेशन पे ये, ये एक Report है, इसको देख लेना आप एक बार। अब हम करते हैं हमारा नेक्स्ट टॉपिक, आपको दिख रहा होगा Composition. इसके बारे में मैं आपको चैप्टर में बता चुकी हूँ Composition क्या होते हैं, Composition के पार्ट्स क्या होते हैं। तो उस ये भी हमारा एक टॉपिक आएगा जो कि हमारा सेवन मार्क्स का टॉपिक रहने वाला है। वो आपको टॉपिक दे देगा, उससे रिलेटेड आपको Composition लिखनी होगी, जिसमें आप स्टार्टिंग में बिगनिंग लिख बिगनिंग करोगे, फिर then आप बॉडी पोस्चर लिखोगे पूरा Composition का, लास्ट में आप कंक्लूड कर दोगे। तो मतलब ये चीज़ आपको ध्यान में रख के करना होगा, क्योंकि तीनों स्टेप्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं Composition में, और ये हमारा क्वेश्चन सेवन मार्क्स का रहने वाला है। सबसे पहले जानते हैं Composition होती क्या है। Composition का मीन्स क्या होता है? Composition का मीन्स होता है रचना करना। क्या? रचना। हिंदी में यदि हम बात करें तो Composition मीन्स क्या होता है? रचना होता है। अगर हम बात करें Composition की, इसके बारे में मैंने आपको बताया भी है। Composition can be defined as the orderly arrangement होता है एलिमेंट्स का इन ए सीन में, which when taken a whole convey intent and meaning. मतलब बहुत सारे पार्ट्स को इकट्ठा करके एक जगह इकट्ठा कर दिया जाता है एक होल बनाने के लिए, कंप्लीट उसको बनाने के लिए, तो वही हमारा होता है Composition. अब हम बात करते हैं Composition के स्ट्रक्चर की, इसको कैसे बनाया जाता है या क्या कैसे इसको लिखा जाता है। ये देखिए, सबसे पहले इसमें इंट्रोडक्शन लिखा जाएगा। सबसे पहले इंट्रोडक्शन होगा, जो जो इंट्रोडक्शन में जो लाइन होगी, टू से थ्री लाइन होगी, वो हमारे टॉपिक से ही रिलेटेड होगी। मतलब ये हमारी बिगनिंग होगी हमारे Composition की। इसमें हम थीसिस स्टेटमेंट्स का भी हम यूज़ कर सकते हैं। Then हमारे जो तीन पैराग्राफ आएँगे उसमें हम मेन आइडिया के बारे में बात करेंगे जो कि हमारा टॉपिक से रिलेटेड होगा, और एट लास्ट कंक्लूजन हम उसका करेंगे, उसको हम उसको एंडिंग कर हम उसकी एंडिंग कर देंगे। ये देखिए, सबसे पहले हम डालेंगे इसका इंट्रोडक्शन। इसमें हम थ्री टॉपिक्स की बात करेंगे। टॉपिक सबसे पहले टॉपिक की, फिर समरी ऑफ मेन पॉइंट्स और थीसिस स्टेटमेंट की। उसके बाद तीन पैराग्राफ होंगे जो कि आर्गूमेंट्स के साथ सपोर्ट करेंगे वो अपने मतलब अपने अपोनेंट को, अपने व्यूज़ को, और लास्ट में वो समराइज कर देंगे, मतलब समरी कर देंगे अपने टॉपिक के रिगार्डिंग।
ये देखिए, मैंने यहाँ पे एक स्लाइड और डाल रखी है। इसका क्या मोटिव है मेरा इस स्लाइड को रखने का, कि यहाँ पे जो Composition होती है उसके फोर टाइप्स होते हैं, नैरेटिव, डिस्क्रिप्टिव, एक्सपोजिटरी, परसुएसिव। ये फोर टाइप्स होते हैं। मैं इसके बारे में आपको चैप्टर में बता भी चुकी हूँ, एक बार दोबारा से बता रही हूँ। Composition के फोर टाइप्स होते हैं, नैरेटिव, डिस्क्रिप्टिव, एक्सपोजिटरी, परसुएसिव। यहाँ पे कुछ टॉपिक्स दे रखे हैं कि मतलब नैरेटिव के कैसे टाइप होते हैं, डिस्क्रिप्टिव के कैसे टाइप होते हैं, तो ये बता रखा है। जैसे देखिए, my first encounter with snow, ये इस टाइप का नैरेटिव ऐसे में आ जाएगा। समर वेकेशन भी मतलब ये टॉपिक है, मतलब जो खुद से रिलेटेड हैं वो सारे नैरेटिव ऐसे में आ जाएँगे। तो बात करते हैं डिस्क्रिप्टिव ऐसे की, तो जिसमें the most interesting dream, our annual day celebration, the house of my dream, our hour at the हो एट द हॉस्पिटल, मतलब इस टाइप से ये हो जाएगा। एक्सपोजिटरी ऐसे में कौन कौन से आएँगे, healthy lifestyle, history of mankind, fashion through the year, feminism, music, important of sports in our life, मतलब इस टाइप से एक्सपोजिटरी ऐसे में आएँगे। इस वाले, इस वाले टाइप के जो भी टॉपिक्स रहेंगे वो। एंड लास्ट है परसुएसिव ऐसे में, जैसे how much should a parents be involve in a child life, मतलब जहाँ पे मतलब <clears throat> तर्क टाइप से जो जहाँ पे हमको मतलब प्रूफ देना होगा या जहाँ पे हमको आर्ग्यूमेंट्स देने होंगे, उस टाइप के हमारे आएँगे परसुएसिव एसे के अंतर्गत हमारे सारे आ जाएँगे। ये देखिए, मैंने यहाँ पे कुछ एग्जांपल्स डाल रखे हैं आपके लिए, जैसे the disadvantage of internet essay, मतलब ये ऐसे है, ऐसे Composition कुछ कुछ सेम सेम होते हैं, कुछ सिमिलरिटीज़ होती हैं इनमें थोड़ी बहुत, तो इसलिए हम Composition को हम ऐसे भी बोल सकते हैं। कुछ सिमिलरिटीज़ होती हैं इसी वजह से। एक यदि हम माने तो मतलब उसका सेम सेम कुछ रूप समान ही होता है दोनों का, इनका जो स्ट्रक्चर होता है वो। तो यहाँ पे फर्स्ट मैंने ये डाल रखा है आपके लिए, इसको, इसको देख लेना आप। ये देखिए, यहाँ पे मैंने टॉपिक दिया है, जैसे आपको दिख रहा होगा the disadvantage of internet. Next मैं आपको दिखाती हूँ, जैसे स्टॉप ग्लोबल, ग्लोबल वार्मिंग, ये हमारा टॉपिक हो जाए तो इस टाइप से मतलब ये मैंने आपको एग्जांपल दिया है, इस टाइप से आपको Composition लिखनी होगी। Then ये देखिए the benefits of learning English, कि क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं इंग्लिश मतलब सीखने के, ये टॉपिक हमारा ये है। मतलब इस टाइप से हमको Composition लिखनी होगी। तो Composition हमारी जो होगी वो हमारी सेवन मार्क्स की होगी, जो इसमें हमको टॉपिक दे देगा कि आपको इस टॉपिक पर Composition लिखनी है, तो वो हमको कवर अप कर रहा होगा सेवन मार्क्स के अकॉर्डिंग।
मे भी आप, आपको इसमें टू पेज तो मतलब भरने होंगे, मतलब टू साइड्स तो आपको कवर अप करनी होगी सेवन मार्क्स में आपको, तो ये हो इजीली हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है अनसीन पैसेज, जो जिस टाइप से आएगा वो आपको अभी मैं कराती हूँ। नेक्स्ट टॉपिक हमारा है अनसीन पैसेज जो आएगा वो हमारा टोटल सेवन मार्क्स का आएगा। ये देखिए ये हमारा अनसीन पैसेज, जैसे ये हमारा है बायोडाइवर्सिटी नाम से ये हमारा पैसेज है, जहाँ तक आइडिया कि स्टार्टिंग बायोडाइवर्सिटी वर्ड से हो रही है। तो मतलब फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम इसको अच्छे से रीड करना होगा सबसे पहले तो, देन हम इसको एक बार अच्छे से रीड करने के बाद हम क्वेश्चन पे जब आएंगे तो उसमें हमारा फर्स्ट, फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, what is a topic sentence, कि यहाँ पर टॉपिक सेंटेंस क्या है, मेन टॉपिक क्या है यहाँ पे। तो इस वाले जो पैराग्राफ में मेन टॉपिक है वो है बायोडाइवर्सिटी एंड इट्स टाइप। क्या है यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी, यहाँ पे अब मैं आपको बत-, बोल के बता रही हूँ क्योंकि इतना स्पेस नहीं है इस वजह से। बायोडाइवर्सिटी एंड इट्स टाइप्स ये हमारा हो जाएगा इसका टॉपिक सेंटेंस इसका। तो ये क्वेश्चन हमारा वन मार्क्स का हो गया है। देन सेकंड क्वेश्चन क्या है, in your opinion which is the topic sentence in the above passage. Same बात है, वो स्टार्टिंग में हमसे पूछ रहा है टॉपिक सेंटेंस क्या होता है। तो मतलब आप बता दें टॉपिक सेंटेंस क्या होता है कि जो मेन आइडिया जो लेके रखता है या जो जिस्ट लेके रखता है पूरे पैसेज का, तो वही होता है टॉपिक सेंटेंस। और सेकंड में हम बता देंगे कि यहाँ जो मैंने लिखा है यहाँ पे बायोडाइवर्सिटी या types of, types of biodiversity, ये हमारा यहाँ पे टॉपिक सेंटेंस हो जाएगा। फिर हम उसके बाद यहाँ पे सुटेबल टाइटल देना है पैसेज को, तो, तो हम टाइटल यहाँ पे हम बायोडाइवर्सिटी दे, दे सकते हैं, या आप इसे और भी ज़्यादा ऐड ऑन कर सकते हो टॉपिक सेंटेंस में, जैसे बायोडाइवर्सिटी एंड मतलब इस टाइप से आप कुछ, कुछ भी लिख सकते हो जिसके बारे में टॉपिक सेंटेंस में। पर जो, पर जो टाइटल होगा वो हमारा शॉर्ट्स में होता है, जैसे बायोडाइवर्सिटी खाली हमने लिख दिया इस टाइप से। तो ये हमारे तीन नंबर का तो यहाँ तक कवर अप हो जाएगा। इसके बाद एक हमारा लास्ट क्वेश्चन जो है वो फोर मार्क्स का क्वेश्चन आएगा। मेन हमारा क्वेश्चन ये वाला है, जो आपने ये पैसेज पढ़ा है इस पे पूरे पैसेज की आपको समरी करके लिखनी है फोर नंबर में। मतलब एक पेज आपको भरना होगा पैसेज के रिगार्डिंग, जो क्योंकि समरी फोर मार्क्स की है तो आपको वन साइड आपको कवर अप करनी होगी इसके रिगार्डिंग। तो इस, मतलब इस तरीके से हमको ये पैसेज अटैम्प्ट करना होगा एग्ज़ाम में। इसका मैं आपको एक एग्जांपल और दिखाती हूँ। ये देखिए, ये यहाँ पे कोंटा, कॉन्टान्यूगस डिजीज़ के बारे में बात की गई है, मतलब संक्रमित बीमारियों के बारे में इस वाले हमारे पैसेज में।
इसके रिगार्डिंग हमारे क्वेश्चन आंसर ये हैं, देखिए। पहले पूछ रहा है व्हाट इज़ टॉपिक सेंटेंस क्या होता है, और इस वाले में आपको टॉपिक सेंटेंस क्या है इस पैसेज में, इस टाइप से बता, हम इसको इजीली बता देंगे। और यहाँ पे फिर टाइटल पूछ रखा है और फिर फिर हमको समरी बतानी है पैसेज की। ये तो समरी तो इजी होती है, हो जाएगी। फोर मार्क्स में तो आपको मैंने बताया कि वन वन साइड पेज आपको कवर अप करना होगा, तो आपको फोर मार्क्स आपको इजीली मिल जाएँगे। और आपका पैसेज सारा आपको पता ही है, तो इसको देख के आपको समरी लिखनी है, मतलब आपको एक आउट व्यू लिखना है, आउटलाइंस लिखनी है पैसेज के बारे में, उसका आपको जिस्ट बताना है, उसका सार बता देना है कि क्या कहना चाहते हैं इस वाले पैराग्राफ में। तो मैंने आपको टोटल यहाँ पे फोर टॉपिक्स बताए हैं जो कि हमारे आएँगे एग्ज़ाम में ग्रामर पोर्शन में। सबसे पहले हमने, मैंने आपको लेटर बताया कि लेटर में, लेटर जो हमारा फाइव मार्क्स का आएगा और इसके, इसमें हम जाते हमारे चांसेस है वो हमसे फॉर्मल लेटर पूछेगा। ये मैंने आपको आपको इसका फॉर्मेट बता दिया है, किस टाइप से इसका फॉर्मेट हमको लिखना है और किस टाइप से हम अपने लेटर को अटैम्प्ट करेंगे जब हम पेपर में लेटर लिखेंगे। उसके बाद हमने किया था Report राइटिंग। जो Report राइटिंग होती है वो हमेशा पास्ट में लिखी जाती है। जो Report राइटिंग हमारा टॉपिक है वो टोटल हमारा सिक्स मार्क्स का आएगा पेपर में। और उसके बाद मैंने आपको Report राइटिंग के बहुत सारे एग्जाम्पल्स कराए हैं, इनको आप पढ़ लेना तो आपको मतलब आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि किस टाइप से हमको Report राइटिंग लिखनी है और किस किस टाइप से हम उसको पेपर में अटैम्प्ट करेंगे इस वाले क्वेश्चन को। ये देखिए मैंने आपके लिए एग्जाम्पल्स डाल रखे हैं यहाँ पे, फोर फाइव एग्जाम्पल्स हैं, इनको आप अच्छे से देख लोगे, पढ़ लोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि किस टाइप से हमको लिखनी है। उसके बाद हमने किया Composition क्या होता है। जो Composition हमारा टॉपिक है वो भी हमारा टोटल सेवन मार्क्स का आएगा एग्जाम में, जिसमें आपको Composition में हम थ्री स्टेप्स की बात करते हैं जो कि मैंने आपको बताया। ये देखिए इंट्रोडक्शन, मेन आइडिया और देन कंक्लूजन, इसके अकॉर्डिंग हम Composition को करते हैं। ये मैंने आपको एक स्लाइड और दिखाई थी। इसके अलावा मैंने यहाँ पे बताया था कि तीन टाइप्स होते हैं Composition के, नैरेटिव, डिस्क्रिप्टिव, एक्सपोजिटरी, परसुएसिव। तो इस टाइप से मतलब हमको चार पार्ट्स हमको पता चलेगा था Composition के। देन मैंने आपको एग्जांपल्स दिखा रखे हैं कुछ, ये ऐसे टाइप ही होता है, मतलब उस उसी टाइप से बोल सकते हैं हम इसको। और एट लास्ट हमने पैसेज देखा कि पैसेज को हम कैसे करेंगे एग्ज़ाम में, कैसे हम इसको अच्छे से अटैम्प्ट करेंगे एग्ज़ाम में। मैंने आपको पैसेज के बारे में बताया कि कैसे हम इस टॉपिक सेंटेंस क्या होता है और यहाँ पे हम टाइटल किस प्रकार डालेंगे एग्ज़ाम में, और देन हम समरी किस टाइप से लिखेंगे एग्ज़ाम, मतलब एग्ज़ाम में इस वाले क्वेश्चन की मैंने आपको बताया। तो ये मैंने आपको चार टॉपिक करा दिए हैं अच्छे से। आई होप कि आपके लिए हेल्पफुल रहे एग्ज़ाम में, क्योंकि ये वाला जो सेक्शन हमारा है ये वाला हमारा टोटल ट्वेंटी फाइव मार्क्स का आएगा एग्ज़ाम में। तो ट्वेंटी फाइव मार्क्स अपने आप में बहुत बड़ी चीज़ हो जाती है, क्योंकि twenty five marks theory section है, ट्वेंटी फाइव मार्क्स हमारा ग्रामर पोर्शन है जो मैंने आपको कराया है अभी। चार टॉपिक्स हमारे टोटल आएँगे ग्रामर पोर्शन में जो कि हमारे ट्वेंटी फाइव मार्क्स के रहेंगे।
I hope कि आप, आपको ईजिली समझ में आ गया होगा जो मैंने आपको बताया है किस तरह से हमको ये करना है। यदि आपके लिए हेल्पफुल रहे तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you everyone.